वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानंदम कृष्णं वंदे जगद्गुरु। सत्संग में आए सभी गीता प्रेमियों और सज्जनों, आपका हार्दिक अभिनंदन। सज्जनों, आज हम थोड़ा सा मंत्र और मंत्रों की शक्ति के बारे में विवेचन करेंगे। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, मंत्रों की अनंत शक्ति होती है। ब्रिटिशर्स जब यहाँ पर आए तो उन्होंने एक बहुत ही सोचे समझे तरीके से हमारे सनातन धर्मावलंबियों को गुमराह करने का प्रयास किया। उन्होंने जो हमारे मंत्र है, शास्त्र है, पुराण है, उन्होंने ऐसा एजुकेशन सिस्टम बनाया और ऐसी चालें चली कि धीरे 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 हम सनातन धर्मावलंबियों का मंत्र और शास्त्रों के ऊपर से श्रद्धा और विश्वास थोड़ा सा हटता गया। देखें, रक्षिष्यन्ति विश्वासो, आपका विश्वास ही आपकी रक्षा करता है। आप में जितनी ज़्यादा श्रद्धा होगी अपने शास्त्रों के प्रति, अपने मंत्रों के प्रति, वो मंत्र उतने ही ज़्यादा आपके लिए प्रभावशाली बन जाते हैं। धीरे धीरे जो इन्होंने जो लॉर्ड मैकाले की जो एजुकेशन सिस्टम था, शिक्षा पद्धति थी, और उससे हमारा जो धीरे धीरे मंत्रों के ऊपर, शास्त्रों के ऊपर विश्वास हटता गया और हम लोग जो है वो पतन की ओर चलते गए धीरे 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 धीरे। मंत्रों की शक्ति के बारे में कहना ही क्या है, मंत्रों में अनंत शक्ति होती है। अभी पाश्चात्य जगत में पावर ऑफ वर्ड्स के ऊपर और पावर ऑफ थिंकिंग के ऊपर, power of words, power of thinking, power of subconscious mind, इनके ऊपर बहुत रिसर्च चल रही है। शब्दों की शक्ति, पावर ऑफ वर्ड्स, जो कहते हैं ना पॉजिटिव सोच, आप हमेशा अच्छे शब्द बोलिए, अच्छे रखिए, अच्छी सोच को अपना अच्छा रखिए, पॉजिटिव रखिए। पावर ऑफ थिंकिंग, सोच की शक्ति। पाश्चात्य जगत में अभी बहुत बड़े बड़े दार्शनिक हुए हैं जो power of words, power of thinking, power of belief, power of subconscious mind, विश्वास की शक्ति, अवचेतन मन की शक्ति, इनके ऊपर वो लोग काम कर रहे हैं और इनके ऊपर उन्होंने बहुत सारी किताबें लिख दी है और उन्होंने बहुत करोड़ों रुपए कमाए। इनका अगर बेस देखा जाए सब चीज़ों का, power of words, power of thinking, power of belief, power of subconscious mind, इन सब का बेस आपका आता है मंत्र।
मंत्र का मतलब ही क्या है? मन का त्राण करने वाला, मन के संताप को दूर करने वाला मंत्र। मंत्र का एक देवता होता है, यानी हम जो मंत्र का जाप कर रहे हैं वो किस देवता के लिए कर रहे हैं। मंत्र का एक ऋषि होता है। ऋषि होने का मतलब क्या कि सबसे पहले उस मंत्र के दृष्टा कौन है। उस आप सामान्य भाषा में ये कह सकते हैं कि उस मंत्र का आविष्कार किसने किया। मंत्र का एक छंद होता है। छंद का मतलब क्या, उस मंत्र को किस तरीके से, किस टोन में बोला जाए, किस टोन से गाया जाए, किस टोन से उसका जप किया जाए। तो ऋषि, देवता, छंद और भी बहुत सारे मंत्र में बातें होती हैं, जैसे कीलक होता है, बीज होता है। हम मैं उतना अंदर नहीं जाऊंगा, मैं आपको सीधा सीधा बताऊंगा किसी भी मंत्र के बारे में। पहले बात, आपका विश्वास होना चाहिए उस मंत्र के ऊपर। भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं, संशय आत्मा विनश्यति। जो संशय रखता है उसका विनाश निश्चित है। तो पहला बात, पहली बात क्या है कि हमें हमारे मंत्रों के ऊपर विश्वास होना चाहिए। दूसरी बात, रक्षित संयंती विश्वास हो, ये बात आपको पता होनी चाहिए और दिमाग में एकदम से क्लियर होनी चाहिए कि हमारा विश्वास ही हमारा रक्षा करता है। तो आपकी श्रद्धा और आपका विश्वास, ये दो जब किसी मंत्र के ऊपर होते हैं और आप श्रद्धा और विश्वास के साथ, और फिर उसमें कुछ नियम होते हैं, जैसे आपका मुंह नॉर्थ ईस्ट की तरफ होना चाहिए, आप ज़मीन पर आसन लगाकर बैठिए। ज़मीन पर आसन लगाकर बैठने से क्या होता है कि देखें, जब भी आप किसी मंत्र का जप करते हैं तो वह मंत्र उस देवता के पास से जाता, देवता के पास जाता है और उस देवता से ऊर्जित होकर वापस आपके पास आता है और आपको ऊर्जित करता है। ये एक ऐसा साइकिल जैसा बन जाता है। तो आसन लगाने का मतलब क्या होता है कि आपकी जो विद्युत शक्ति है वो ज़मीन में ट्रांसफ़र नहीं होनी चाहिए। इसके लिए भगवान ने छठे अध्याय में बहुत आसन के ऊपर बहुत अच्छी चर्चा की है। छठ गीत, श्रीमद् भगवद गीता के छठे अध्याय का नाम है आत्म संयम योग। उसमें भगवान ने प्राणायाम, कितना खाना चाहिए, युक्त आहार विहार से युक्त चेष्टस्य कर्मसु, आदमी का आहार विहार युक्त होना चाहिए। जब भी आप मंत्र जप करते हैं तो उस समय आप अपने आहार के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। क्यों? क्योंकि अगर आपका आहार शुद्ध नहीं होगा तो आपका मन शुद्ध नहीं हो सकता है, क्योंकि जैसा खाए अन्न वैसा बने मन। तो आपको अपने आहार के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। आपके, क्योंकि भगवान ने सात, देखें, आहार तीन प्रकार के होते हैं, सात्विक, राजसी और तामसिक। तो हमेशा हमें सात्विक खाना खाना चाहिए, अल्प मात्रा में खाना चाहिए। ये खाने के ऊपर बात होगी, बहुत छोटी सी बात बता रहा हूँ मैं आपको। फिर ब्रह्म मुहूर्त में है, समय देखना चाहिए, फिर दिशा देखनी चाहिए, आपको नॉर्थ ईस्ट में बैठना चाहिए, ज़मीन के ऊपर अच्छा आसन लगाकर बैठना चाहिए और फिर उस मंत्र का नियमित रूप से जप करना चाहिए। नियमित रूप से जैसे जैसे आप जप करते जाएंगे वैसे वैसे मंत्रों की शक्ति का आपको अनुभव होता जाएगा। आप 21 दिन लगातार किसी भी एक मंत्र की एक माला या पांच माला जितना आपसे संभव हो सके कीजिए। यह प्रयोग आप अपनी ज़िंदगी में करके देखिए एक बार। एक बार आप अपनी ज़िंदगी में यह प्रयोग करके देखिए, 21 दिन तक लगातार किसी एक मंत्र की एक या पांच माला नियमित समय पर कीजिए, मंत्र जाप कीजिए और 21 दिनों तक अपने आहार, अपना विहार, अपनी सोच, इन सबको सात्विक रखिए। देखिए, सात्विक मन, सात्विक बुद्धि, सात्विक आचरण, सात्विक व्यवहार, इससे क्या होता है कि धीरे धीरे जब ये सब अभ्यास करते हैं आप, तो धीरे धीरे आपका मन धीरे धीरे आपके वश में होने लगता है, आपकी इंद्रियां आपके वश में होने लगती है। जितनी ज़्यादा परसेंटेज में आपका मन और आपका इंद्रियों के ऊपर निग्रह होगा, अनुशासन होगा, उतनी ज़्यादा मात्रा में मंत्र जप में आपको सफलता मिलेगी। और फिर आप सात्विक मन, सात्विक बुद्धि, सात्विक आहार, सात्विक विचार, सात्विक व्यवहार, सात्विक आचरण, इनके साथ में जब आप जप करेंगे तो आपको धीरे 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 मंत्रों की उन शक्तियों का पता चलना लगेगा जिनकी आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते। देखिए, मंत्रों की शक्ति और मंत्रों की शक्ति से जो अनुभव होते हैं वो जैसे गूंगे का गुड़ होता है वैसी बात है। गूंगे आदमी को गुड़ खिलाया तो जैसे गूंग है ना, अभी मान लो गूंगा आदमी जो है वो गुड़ की मिठास को क्या बता सकता है? नहीं बता सकता है, वो सिर्फ अनुभव कर सकता है। तो वैसे ही आप खुद जब गुड़ खाएंगे तो आपको अनुभव होगा कि गुड़ मीठा है। यह मिठास उसी समय पता चलेगी आपको जब आप खुद उस गुड़ को खाएंगे। दूसरों से आप कितना ही सुन लें कि गुड़ मीठा होता है, गुड़ ऐसा होता है, परंतु उसकी मिठास का अनुभव आपको जब आप खुद उसका स्वाद चखेंगे तो ही होता है। इसी तरह से मंत्रों की शक्ति का अनुभव जब आप खुद मंत्र जप करते हैं विधि विधान के साथ, जब मैं कहता हूँ विधि विधान के साथ, तो इसका मतलब क्या, उचित दिशा होनी चाहिए, उचित समय होना चाहिए, उचित आहार, व्यवहार, सेवा, व्यवहार, आचरण सब कुछ उचित होने चाहिए। और फिर आप मंत्र जप करेंगे, 21 दिन तक आप मंत्र जप करिए और फिर आप अपने आप के अंदर जो फ़र्क आता है उसको आप खुद अनुभव कीजिए। मेरी आप लोगों से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि आप मंत्र जप करना चालू कीजिए, क्योंकि मंत्र के अंदर अनंत शक्ति है। मंत्र की शक्ति से आप अपने सारे रोगों को दूर कर सकते हैं। आप अपनी ज़िंदगी में जितनी भी समस्याएं हैं वो सारी समस्याएं आप खुद दूर कर सकते हैं जीरो पैसा खर्च करके।
आपको किसी के पास भी जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी ऐसी वैसी कोई चीज़ कर, मैं ये सीधा उपाय आपको बताता हूँ, सीधा और सटीक उपाय है आपको कि ये मंत्र जप कीजिए और आपको अपनी ज़िंदगी में जितनी भी समस्याएं हैं, सब समस्याएं आसानी के साथ सरल हो जाएगी। सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ मंत्र जप कीजिए और जैसा मैंने आपको बताया वैसे तरीके से आप मंत्र जप कीजिए तो आपको मंत्रों की शक्ति का धीरे धीरे अनुभव होता जाएगा। आज के लिए इतना ही। जय श्री कृष्णा।